Hello students, welcome back to physics class. Students, आज हम यहाँ पे बीएससी फर्स्ट ईयर का टॉपिक करेंगे। नेक्स्ट अपनी यूनिट वन चल रही है, ठीक है। यूनिट वन में हम Paper-1 डिस्कस कर रहे थे। यूनिट वन का ये बिल्कुल लास्ट टॉपिक है। एक्चुअली हमारा ये लास्ट लेक्चर के अंदर कंप्लीट हो जाता है, जिसके अंदर हम कंजर्वेशन थ्योरम ऑफ एनर्जी कर रहे थे। आ, उसके अंदर मैंने जो करवाया था वो आपको SINGLE PARTICLE के लिए करवाया था, लेकिन हमारा एक टॉपिक उसका लास्ट रह गया है आपका, जो कि आपका किसके लिए है, आपका system of particle के लिए है, राइट। तो आपने हेडिंग तो डाली हुई है क्या, कंजर्वेशन थ्योरम ऑफ एनर्जी, लेकिन कंजर्वेशन थ्योरम ऑफ एनर्जी जो आपने की है वो अभी SINGLE PARTICLE के लिए की हुई है, ठीक है। तो इसका मतलब फर्स्ट पार्ट तो आपने किसके लिए किया था, SINGLE PARTICLE के लिए किया था, और उसके लिए आपने दिखा दिया था कि जो टोटल एनर्जी होती है वो कंजर्व्ड होती है, इसका मतलब टी प्लस वी कांस्टेंट के इक्वल होता है, ठीक है। लेकिन अब हमें क्या करना है, अब हमें किसके लिए दिखाना है, system of particle के लिए। किसके लिए दिखाना है, system of particle. तो system of particle अगर आप लेके चल रहे हो तो इसका मतलब आपको क्या करना पड़ेगा, पूरा का पूरा सिस्टम, मतलब जो आप कंसिडर कर रहे हो, ठीक है, उसके लिए आपको दिखाना है कि अगर मैं, क्योंकि अब देखो आपने सिस्टम लिया था, ठीक है, जब आप सिंपल सिस्टम ले रहे थे तब आपको पता है कि उनके बीच के मॉलिक्यूल्स उनका भी फ़र्क होता है, यानी कि जो पार्टिकल्स है सिस्टम के अंदर उनका भी फोर्स होता है और जो एक्सटर्नल फोर्स मैं लगाती हूँ उसका भी फोर्स होता है। इसका मतलब अगर हम एनर्जी कंसिडर कर रहे हैं system of particle के अंदर, निकालना वैसे ही है, टोटल एनर्जी निकले तो वर्क डन से ही की, हमने निकाला तो था लास्ट में कि निकाल, क्योंकि एनर्जी क्या है, कोई भी आप एनर्जी निकालते हो तो आप एक तरह से क्या करते हो, वहाँ पे वर्क डन फाइंड आउट करते हो। इसका मतलब करना तो मुझे यहाँ पे भी वर्क डन ही फाइंड आउट है, लेकिन मेरे को जो फोर्स लेना पड़ेगा, क्योंकि work done is equal to force into displacement होता है, है ना, और उसी से ही मैं क्या निकाल सकती हूँ, फोर्स और डिस्प्लेसमेंट से करके ही हम वहाँ पे काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी का कोई फॉर्मूला करेंगे डिराइव, और वहाँ से दिखाएंगे कि भाई वर्क हमारे पास वर्क डन सेम उसमें हो रहा है एक से दो में, तो उनकी जो राइट हैंड साइड है वो भी दोनों इक्वल होनी चाहिए। उसी से ही हम क्या बताएंगे कि टी प्लस वी हमारा क्या आएगा, कांस्टेंट आएगा, इसका मतलब एनर्जी कांस्टेंट आएगी। लेकिन वही वाली बात है, आप system of particle के लिए एनर्जी कंजर्वेशन दिखाना चाहते हो तो स्टेटमेंट तो पहले लिखनी पड़ेगी। स्टेटमेंट क्या आएगा इसके अंदर कि देखो आपने अगर लास्ट उसमें याद हो आपको तो आपने एक चीज़ ली थी इसके अंदर कि जो भी आप इसके अंदर, अ, इंटरनल फोर्स लेके चलते हो वो ऐसा फोर्स लेके चलते हो जो हम क्या करते हैं आपका मतलब, अ, क्या बोलते हैं उसको, इक्वल एंड अपोजिट यानी कि एक्शन एंड रिएक्शन फोर्स उसके ऊपर लग सकते हैं पार्टिकल के। तभी तो हमने इंटरनल फोर्स को कैंसिल आउट किया था और ये देखा था कि जब system of particle के बारे में डील करते हैं तो ओनली हमारा एक्सटर्नल फोर्स ही रह जाता है, इंटरनल फोर्स मेरा कैंसिल आउट हो जाता है। तो एक तो इसके अंदर जब भी आप इसकी स्टेटमेंट बताओगे system of particle के लिए किसकी, कंजर्वेशन थ्योरम ऑफ एनर्जी की, तो एक तो आपको ये बोलना है कि फोर्स आप ऐसे लेके चलोगे जो डेरिवेबल होंगे, दूसरा जो इंटरनल फोर्स होंगे उसके ऊपर एक्शन एंड रिएक्शन जो होंगे हमारे वो इक्वल उसमें होंगे, यानी कि जो हम लेके चलेंगे सिस्टम को, इंटरनल फोर्स जो हम लेके चलेंगे वो हमारा कैसा होना चाहिए, सेंट्रल होना चाहिए। सेंट्रल यानी कि यहाँ है, यहाँ और यहाँ से जो फोर्स लगेगा वो इक्वल लगेगा, यानी कि आई जे वाला जो फोर्स है वो जे आई के इक्वल लगेगा, तो अपोजिट में है तो माइनस साइन आगे आ जाएगा, जिसकी वजह से ये क्या हो जाएगा आपका कैंसिल आउट हो जाएगा। इसीलिए हमें ये पॉइंट तो लेना पड़ेगा कि इंटरनल फोर्स कैसे होते हैं, हमारे सेंट्रल फोर्सेस होते हैं, ठीक है। तो जो हमारी एनर्जी होगी सिस्टम ऑफ एन पार्टिकल की वो हमारी क्या हो जाएगी, कांस्टेंट, यानी कि टी प्लस वी हमारा कांस्टेंट हो जाएगा। तो अभी जो हमने समझा है एक बार उसको लिख लेते हैं, फिर हम इसके डेरिवेशन पे चलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे लिखिए स्टेटमेंट, स्टेटमेंट किसकी लिखवा रही हूँ मैं, पता है ना, system of particle के को के अंदर कंजर्वेशन थ्योरम ऑफ एनर्जी बता रहे हैं, ठीक है। और कितने पार्टिकल्स है अपने पास, सपोज एन पार्टिकल है, उसके कॉरस्पॉन्डिंग हम इसको बता रहे हैं। तो अब लिखिए कि स्टेटमेंट क्या हो गई इसकी, if the external forces are derivable from a scalar potential function and if the internal forces are central, then total energy, that is T plus V of system is system of n particles is conserved or constant. चीज़ समझ में आ गई आपको, ठीक है, कि किस तरीके से हम इसको बोल रहे हैं। और ये पता है मैंने क्यों बोला है कि डेरिवेबल ऑफ दिस, क्यों? क्योंकि अगर मेरे को खाली क्या निकालनी होती, काइनेटिक एनर्जी निकालनी होती, तो तो मैं खाली अपना इंटीग्रेशन करके एक से दो पॉइंट में F into D S, D S या डी आर करके अपनी वैल्यू को निकाल लूँगी, वहाँ से मेरी इजीली आ जाएगी T plus T minus V करके आपकी जो कांस्टेंट एनर्जी आएगी उसके फॉर्म में, ठीक है। लेकिन जो हमारे पास पोटेंशियल होता है, पोटेंशियल के लिए आपको पीछे भी याद होगा मैंने F is equal to minus में डेल वी का यूज़ किया था, यानी कि F is equal to minus के D V by D R का यूज़ किया था, वहाँ से मैंने फोर्सेस को निकाला था और फिर मैंने वहाँ से क्या निकाला था, पोटेंशियल एनर्जी को बताया था। इसका मतलब क्या हुआ कि ये जो मेरा पोटेंशियल स्केलर फंक्शन वो हमारा क्या होना चाहिए, डेरिवेबल होना चाहिए। इसीलिए मैंने क्या लिया है कि जो मेरे एक्सटर्नल फोर्सेज है वो भी मेरे क्या हों, स्केलर पोटेंशियल के उसमें हम क्या कर सकते हैं, उसका डेरिवेबल कर सकते हैं, ठीक है। तो हमें ये चीज़ उनकी मेंशन करनी पड़ेगी कि इंटरनल फोर्सेस तो मैं सेंट्रल लेके चल रही हूँ, एक्सटर्नल फोर्सेस को मैं डेरिवेबल लेके चल रही हूँ किसी भी स्केलर फंक्शन का, तो मैं क्या दिखा सकती हूँ कि मेरी टोटल एनर्जी क्या है बेटा, कांस्टेंट है। ये कंडीशंस तो आपको यहाँ पे लेनी पड़ेगी, तभी आप क्या दिखा पाओगे कि आपका एन पार्टिकल के लिए सिस्टम क्या है, कंजर्व्ड है, ठीक है। इतनी चीज़ समझ में आने के लिए देखो आपको हिंट दोनों जगह से मिल रही है कि आपको करना क्या है। अगर आपने स्टेटमेंट समझ ली ना तो हिंट मिल रही है आपको यहाँ से, है ना, कि डराइव क्या करना है। डराइव ये करना है, किसको लेके करना है, एक पोटेंशियल लेके चलना है, उससे तो हम क्या निकाल लेंगे इजीली, अपनी वो वाली वैल्यू निकाल लेंगे, इंटरनल फोर्सेस को सेंट्रल फोर्सेस मान के चलेंगे, और वर्क डन इसके अंदर एनर्जी निकालते हैं तो वर्क डन निकालना पड़ेगा। वर्क डन किससे, उसमें एक पोजीशन से दूसरे पोजीशन में, तभी तो डिस्प्लेसमेंट दिखाएंगे, है ना, डी आर डिस्प्लेसमेंट दिखाएंगे। वहाँ से हमें क्या करना है, एक बारी टी निकाल लेंगे और पोटेंशियल के लिए उसको क्योंकि स्केलर माना है तो ये वाला फॉर्मूला लगा के उसको सॉल्व कर देंगे, ठीक है। बस इतनी माइंड में आपको ध्यान में रखनी है। तो अब इसके प्रूफ की तरफ चलो। प्रूफ की तरफ अभी मैंने बताया वर्क डन लेना पड़ेगा उसका एक पोजीशन से दूसरी पोजीशन, तो टोटल वर्क डन निकाल दो आप, ठीक है। तो आप क्या लिखोगे, total work done by all forces, कौन कौन से, एक्सटर्नल प्लस में internal, in moving the system is equal to sum of work done in moving all particles from position, from one position to second position, ठीक है। अब ये कहता है कि अगर इस तरीके से कर रहा है तो वर्क डन अगर वन टू टू जा रहा है तो यानी कि वर्क डन वन टू टू पहुंचा दो, ठीक है, वन टू टू पहुंचा दिया। उसके बाद समीशन, क्योंकि अब आपको पता है हम, अ, अगर एन पार्टिकल, क्योंकि पूरा सिस्टम है पूरे सिस्टम के अंदर एक एक पार्टिकल के साथ मैं डील नहीं कर सकती, मुझे एक सेंटर लेना पड़ेगा, ठीक है, जैसे आप सेंटर ऑफ मास वगैरह कुछ भी उसके ऊपर अप्लाई करके बोल सकते हो। तो अगर ये यहाँ हो रहा है तो मैं इस पार्टिकल को आईथ पार्टिकल मान रही हूँ और सभी का इसी के ऊपर ही फोर्स देख रही हूँ। तो मैं यहाँ पे भी क्या करूँगी, एक आईथ पार्टिकल ही कंसिडर करूँगी, वन टू एन जा रहा होगा, यानी कि आई के बारे में बात करेंगे, आई की वैल्यू को पुट करती जाइए, जो भी फोर्स जिसके ऊपर भी आ रहा होगा सबके कॉरस्पॉन्डिंग निकल जाएगा, ठीक है। ये कितना हो जाएगा, F I dot D R I हमारे पास हो जाएगा। अब ये कहता है कि ये जो फोर्स है ये खाली फोर्स तो नहीं है, क्यों? क्योंकि फोर्सेस जो हमारे सिस्टम पे लगता है वो एक्सटर्नल प्लस में इंटरनल दोनों लगते हैं, इसीलिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसको एक बार रिजॉल्व करके दिखाएंगे कि जो हमारे पास वर्क डन होता है इसको मैं क्या लिख सकती हूँ, इसको लिख सकते हैं आईथ के उसमें इंटीग्रेशन वन टू टू के उसमें, यहाँ पे भी क्या करोगे आप वन टू टू इंटीग्रेशन करोगे ना, क्योंकि अगर ये डी आर डिस्प्लेसमेंट पे बता रहे हो तो वर्क डन भी स्मॉल ही होएगा, तो आपको वर्क डन चाहिए, स्मॉल से हटा के वर्क डन चाहिए, तो दोनों साइड इंटीग्रेट करेंगे, ये वाला हट जाएगा, ये वाला ये वाला रिमेनिंग रह जाएगा, ठीक है। तो ये कितना हो गया, आईथ पार्टिकल पे एक्सटर्नल की वजह से आपका जो फोर्स आ रहा है वो, ठीक है, जो वर्क डन हो, ये तो फोर्स हो गया, ये पूरा वर्क डन हो गया, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका इंटरनल अगर लगा रहे हो, ये तो खाली आपका आईथ के लिए चल जाएगा, ठीक है। अब ये कह रहा है कि जो इंटरनल लगा रहे हैं, इंटरनल के अंदर क्या होता है, जो दूसरा पार्टिकल लगाता है वो भी इफेक्ट डाल रहा है। हम इस पार्टिकल के ऊपर बाहर से जितना फोर्स लग रहे हैं वो तो ये लगा दिया, लेकिन इस पार्टिकल के ऊपर इस सिस्टम के अंदर बात करूं तो ये जो जेथ पार्टिकल था ये भी तो इफेक्ट डाल रहा है, तो इसके लिए मेरे को क्या लगाना पड़ेगा, आई जे लगाना पड़ेगा, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा वन टू टू हमारे पास एफ आई जे, और यहाँ पे कितना हो जाएगा आपका इंटरनल के बारे में बात कर रहे हो, ठीक है, तो डी आर आई वेक्टर आपका ये हो जाएगा, ठीक है। अब ये ध्यान में रखना, जहाँ पे भी मैं डॉट लगाती हूँ आपका डॉट वहीं पुट होना चाहिए, जहाँ वेक्टर लगा रहे हैं वो भी पता होना चाहिए, ठीक है। अब क्योंकि ये क्या कर रहे हो आप, डिस्प्लेसमेंट करवा रहे हो, तो डिस्प्लेसमेंट क्या होती है, एक वेक्टर क्वांटिटी होती है, that's why I am putting here the vector sign here, ठीक है। आपको ये एरो का साइन यहाँ पे पुट करना ही पड़ेगा। अब देखो यहाँ पे अगर ये हो गया तो आपको अब जस्ट क्या निकालना है, देखो इसको मैंने बता दिया कि मैं टोटल फोर्स को ऐसे लिख सकती हूँ, जिसको मैं रिजॉल्व करके ऐसे लिख सकती हूँ कि एक्सटर्नल प्लस में इंटरनल, क्यों, क्योंकि सिस्टम था, सिस्टम के लिए हम इसको ऐसे लिख सकते हैं। अब ये कहता है कि आपको इससे क्या हेल्प चाहिए थी, इसको मैंने अभी ऊपर बताया, इससे मैं क्या निकालूंगी, टोटल आपकी काइनेटिक एनर्जी निकाल सकते हैं। पोटेंशियल के लिए तो मुझे ये फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, तो इसलिए ये तो निकालूंगी नहीं मैं, इससे काइनेटिक एनर्जी की फॉर्म ही निकालूंगी, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी की फॉर्म निकालनी है तो आप सबको पता है काइनेटिक एनर्जी फॉर्म के लिए आपको जो टोटल फोर्स है उसको न्यूटन्स लॉ से, सेकेंड लॉ से इसको रिजॉल्व करना पड़ेगा। D P by D T में लिखोगे, एम वी अगर आ जाएगा तो एम वी आ जाएगा तो आप उसको रिजॉल्व करके हाफ एम वी स्क्वायर में कुछ ना कुछ तो बना ही दोगे, बना ही देंगे उसको, है ना। एम वी आने के बाद हम क्या छोड़ने वाले हैं, उसको छोड़ेंगे ही नहीं, हम तो काइनेटिक एनर्जी निकाल के ही मानेंगे फिर इससे, क्योंकि हमें पता है लॉ कौन सा, सेकंड न्यूटन सेकंड लॉ, और न्यूटन सेकंड लॉ ये कहता है कि force is equal to rate of change of linear momentum होता है, तो हम लगा देंगे वो वाला फॉर्मूला इसके ऊपर, ठीक है। तो अगर ये लगा रहे हैं तो इस वाले के ऊपर ध्यान दो, इसको हम कैसे लिख सकते हैं, जो हमारा वर्क डन है इसको हम लिख सकते हैं वन टू टू हमारे पास ये जो जा रहा है, ठीक है, और ये हम आईथ पार्टिकल के बारे में बात करें, सारे एडअप होते जाएंगे ये, ठीक है। ये कितना हो जाएगा, फोर्स को हम क्या लिख सकते हैं, D by D T of momentum की फॉर्म में, मोमेंटम कितना होता है, एम वी होता है, तो आईथ पार्टिकल के लिए था इसीलिए मैंने इसको ऐसे लिख दिया। और यहाँ इसको क्या लिख सकते हैं हम, यहाँ क्योंकि इसको इस तरीके से लिख दिया, ठीक है, और इसके अंदर ये D R by D R जो आपका है इसके लिए मैं क्या कर सकती हूँ, D R by D T into में डी टी, इस तरीके से इसको लिख देती हूँ। कोई प्रॉब्लम तो नहीं है, एक ही चीज़ को मैंने सेम चीज़ से मल्टीप्लाई और डिवाइड कर दिया, मेरे को कोई प्रॉब्लम नहीं है इसके साथ, ठीक है। और यहाँ पे डॉट प्रोडक्ट था तो मैंने डॉट प्रोडक्ट लगा दिया। हाँ, अब यहाँ पे इसको रिजॉल्व करके क्या लिख सकते हैं, आपको पता है मास तो एक कॉन्स्टेंट है, डिफ्रेंशिएशन से बाहर आ सकता है इजीली, सिर्फ क्या होगा इसका डेरिवेटिव होगा, ठीक है, इसका डेरिवेटिव होगा। तो यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, इसको और सॉल्व करके लिख दीजिए कि summation I integration one to two आपका ये कितना हो जाएगा, एम आई तो आपका बाहर आ जाएगा, ये कितना आ जाएगा D V I by D T, और यहाँ से ये कितना हो जाएगा वी आई इंटू में डी टी, ठीक है। अब मैं क्या कर सकती हूँ, यहाँ से इसको सॉल्व कर सकती हूँ और डी टी से डी टी तो मैं कैंसिल आउट कर सकती हूँ, ये वी आई और डी वी आई है, मैंने आपको ये सॉल्व करके दिखाया हुआ है लास्ट जब मैंने आपको काइनेटिक एनर्जी फाइंड आउट करवाई थी, करवाया हुआ है ना ये, जब मैंने आपको काइनेटिक एनर्जी सॉल्व करवाई थी। तो आप जस्ट इसके अंदर सिंपल क्या कर सकते हो, ये डी वी आई करके आप दो उसमें आ रहे हैं, ये इसको इजीली सॉल्व कर सकते हो। इसको क्या लिख सकते हो यहाँ पे, summation of I one to two M I, इसको क्या लिख सकते हैं, वी आई माइन डॉट आपका कितना है, डी वी आई आपका है, ठीक है। अब मैं इसको क्या, क्योंकि हमें पता है कि ये इसका डिफ्रेंशिएशन कर रहा है, इसका डिफ्रेंशिएशन कर रहा है, तो मैं इसको पहले ही क्या कर देती हूँ, हाफ से मल्टीप्लाई टू से मल्टीप्लाई टू से डिवाइड करके लिख देती हूँ, ठीक है। इसको एक ऐसी फॉर्म बना लो ना जिसको आप सॉल्व कर सकते हो, एक ऐसी फॉर्म बना लो जिसको सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो मैंने इसको ऐसी ही फॉर्म में लिख दिया, summation of I one to two, ये कितना हो जाएगा D half of M I dot V I का स्क्वायर, ठीक है। अब ये कहते हैं डिफ्रेंशिएशन करके देखो, डिफ्रेंशिएशन करके देखोगे तो आपको क्या मिलेगा, one by two, M I तो अपना बाहर ही आएगा, ठीक है। वी आई का डिफ्रेंशिएशन करोगे बेटा, टू से तो टू ये कैंसिल आउट हो जाएगा, वी आई और वी आई का कर रहे हैं इसीलिए डी वी आई और हो जाएगा, तो यही फॉर्म दोबारा बन गई आपकी, बन गई ना ये वाली। इसका मतलब इस फॉर्म को मैं इस तरीके से लिख सकती हूँ, ठीक है।
अगर ऐसे लिख सकते हैं तो आप सबको पता है डिफ्रेंशिएशन और इंटीग्रेशन एक दूसरे को कैंसिल आउट कर सकते हैं। अगर कैंसिल आउट कर देंगे तो रिजल्ट हमारे पास सिर्फ यही तो बचा और लिमिट कितनी हो जाएगी, वन से टू के लिए हो जाएगी, ठीक है। तो इसका मतलब ये हमारे पास कितना हो जाएगा, समेशन ऑफ आई, और यहाँ पे ये हमारे पास क्या हो गई, काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी किसकी, आईथ पार्टिकल की, लेकिन रेंज कहाँ से जाएगी, वन टू टू जाएगी। तो आप इसको सिंपल फॉर्म में क्या लिख सकते हो, टी टू माइनस में टी वन की हमारे पास, क्योंकि अपर लिमिट माइनस में लोअर लिमिट पुट करेंगे तो हमारे पास ये रिजल्ट आ जाएगा। इसका मतलब इसने तो क्या दे दिया, हमें काइनेटिक एनर्जी की फॉर्म दे दी, ठीक है। अब क्या करना है आपको, इसके अंदर पोटेंशियल एनर्जी की फॉर्म में इसको कैलकुलेट करना है। तो मैंने आपको बताया था पोटेंशियल एनर्जी की फॉर्म में हमें तो ये मानना पड़ेगा कि हम क्या कर सकते हैं, किसी भी उसका आ, वो करके कांस्टेंट करके जो हमारा स्केलर पोटेंशियल है उसका क्या कर सकते हैं, डेरिवेबल कर सकते हैं। तो उसी चीज़ का ही हम क्या करेंगे यहाँ पे यूज़ करेंगे, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट चलते हैं। इसमें किसी को दिक्कत तो नहीं आई है? इसको आप और भी फॉर्म में कर सकते हो, मैंने आपको लास्ट क्लास में भी बताया था, वैसे तो यहाँ पे दोबारा बता देती हूँ। देखो जो ये आई है आपकी D V I by D T वाले फॉर्म आई है, आप इसको क्या लिख सकते हो यहाँ पे, summation of I integration one to two, और यहाँ से देखो मैंने आपको बताया था टू से मल्टीप्लाई करके टू से डिवाइड कर देना तो ये इजीली आपका आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से मैंने क्या किया, आपका एम आई बाई टू कर दिया मैंने, ठीक है। और ये जो मेरे पास वेलोसिटी थी मैंने इसको भी ट्वाइस टाइम कर दिया, ठीक है। इंटू में यहाँ पे कितना आ जाएगा आपका D V I by D T into में डी टी था, ठीक है। तो D V I by D T, ये जो इधर मैंने डी टी लिखा उसे कैंसिल आउट कर दिया, और यहाँ पे ये सिंपल आपका किसके इक्वल आ जाएगा, टू वी आई हो जाएगा, ठीक है। तो टू वी आई का आपका क्या करना है, इसका अब जैसे और तो चीज़ें मेरी कांस्टेंट है, वी आई की फॉर्म में ही निकालना है, तो समेशन ऑफ आई मैंने ले लिया, एम आई बाई टू मैंने इसको बाहर निकाल दिया, वी आई का इंटीग्रेशन करोगे तो यहाँ पे ये कितना आ जाएगा आपका, सिंपल करना चाहो तो इस तरीके से कर लो, कोई दिक्कत की बात नहीं है यहाँ पे, ठीक है। इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो वी आई का स्क्वायर बाई टू आ जाएगा हमारे पास, ठीक है। कितना आ जाएगा, वी आई का स्क्वायर बाई टू आ जाएगा। हम्म, तो वी आई का स्क्वायर बाई टू आ जाएगा, अ, तो आप टू से टू कैंसिल कर सकते हो और फिर इसकी लिमिट पुट कर सकते हो वन टू टू, तो वैसे भी हो जाएगा, ठीक है। और नहीं करना तो ये जो आपने डी टी यहाँ पे रखा था उसको कट मत करो, ठीक है, उसको कट मत करो। एम आई बाई टू को आप यहाँ पे बाहर निकाल सकते हो, वन टू टू आपके पास ये आ जाएगा। डी बाई डी टी आपके, क्योंकि यहाँ पे क्या है ये वी आई और ये भी वी आई है, तो आप सिंपल उसको क्या लिख सकते हो, वी आई का स्क्वायर और यहाँ पे डी टी कर सकते हो। डी टी से डी टी आपका कैंसिल हो जाएगा, डिफ्रेंशिएशन से ये इंटीग्रेशन कैंसिल आउट हो जाएगा, जस्ट इसकी लिमिट पुट कर दीजिए, ऐसे भी कर सकते हो। तो कोई भी आप इसके अंदर तरीका यूज़ कर सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। ये वाला वैसे ठीक है, ठीक है, ये वाला फिर भी ठीक है, फिर फिर ये वाला भी ठीक है। तो तीन बता दिए मैंने आपको, आपको ये सब इसके अंदर चूज़ कर सकते हो। और लास्ट जब मैंने आपको काइनेटिक एनर्जी निकालना भी बताया था आपको वन डायमेंशन में, तब भी मैं इस चीज़ को जब आईथ पार्टिकल के लिए बता रही थी तब भी मैंने आपको ये चीज़ समझाई है, तो आप वहाँ से भी इसको कर सकते हो, ठीक है। चलो पोटेंशियल एनर्जी फाइंड आउट कर ले अब।
अब देखो, अब हमने ये कहा था कि जो हम फोर्सेस लेके चल रहे हैं वो कैसे लेके चल रहे हैं, हम स्केलर पोटेंशियल का डेरिवेबल ले सकते हैं। इसका मतलब क्या है कि जो दोनों फोर्सेस है वो कैसे है, हमारे कंजर्वेटिव फोर्सेस हैं। अगर कंजर्वेटिव फोर्सेस है तो हम उसको किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं वो यहाँ देख लेते हैं, ठीक है। तो if the internal and external forces are conservative, then total forces Fi on ith particle can be written as, कैसे लिख सकते हैं हम Fi particle को डेरिवेबल बना रहे हैं, ठीक है, और किसके उसमें पोटेंशियल ith उसके ऊपर, ठीक है। तो इसको इस तरीके से हम लिख सकते हैं। और सभी को ही पता ही है कि जो आपका एफ आई है यानी कि ith particle है, ये तो हमारा टोटल फोर्स है। तो टोटल फोर्स हमारा किसके इक्वल होता है, आपका दोनों फोर्सेस के उसमें होता है, यानी कि इंटरनल प्लस में एक्सटर्नल दोनों लग रहे हैं वहाँ पे, तो हम दोनों ही वहाँ पे क्या कर सकते हैं, पुट कर सकते हैं। तो अगर इस तरीके से हम दोनों वहाँ पे पुट कर रहे हैं तो जो हमारे पास फोर्सेस यहाँ पे रहेंगे, ये वाला जो ith particle पे लग रहा है, ये भी पोटेंशियल एनर्जी किसके लिए है, दोनों के लिए ही हो जाएगी, इंटरनल के लिए भी और एक्सटर्नल के लिए भी, ठीक है। किसके लिए, इंटरनल भी और एक्सटर्नल भी। तो अभी हम ये मान के चल लेते हैं कि अभी हम जो सॉल्व कर रहे हैं वो सिर्फ एक्सटर्नल के लिए सॉल्व कर रहे हैं, ठीक है। फिर किसके लिए करेंगे हम, इंटरनल एनर्जी के लिए भी कर लेंगे, क्योंकि ये हमारे पास दोनों के लिए है। हम्म, तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे, where Vi is the potential energy and Vi can be represented as the potential energy for the external particle plus में ith particle पे जो पोटेंशियल लग रही है due to the internal energy, ठीक है। तो इंटरनल पार्टिकल, इंटरनल जो सिस्टम है उसकी वजह से जो है वो ये हो जाएगा पोटेंशियल, और जो एक्सटर्नल की वजह से लग रहा है वो हमारा ये हो जाएगा। तो हम पहले निकाल रहे हैं यहाँ पे, आप मेंशन कर सकते हो यहाँ पे किसके लिए, work done by external forces, ठीक है। Work done by external forces, तो जो पोटेंशियल है वो भी मैं एक्सटर्नल के लिए लेके चलूँगी, है ना। तो वर्क डन आपका वन टू टू के लिए अगर हम कर रहे हैं तो वो कितना हो जाएगा, summation of I one to two के लिए। फोर्स हम कौन सा लेके चल रहे हैं, ओनली एक्सटर्नल लेके चल रहे हैं, और यहाँ पे हमारा ये डिस्प्लेसमेंट का फॉर्म हो गया। अब आपको पता है फोर्स को तो मैं इस तरीके से लिख सकती हूँ, लेकिन किसके लिए लिखूंगी, सिर्फ एक्सटर्नल के लिए। तो ये कितना हो जाएगा, समेशन ऑफ आई, यहाँ पे माइनस का साइन भी है, और इंटीग्रेशन आपका कितना हो जाएगा वन टू टू, इसको क्या लिख सकते हैं, ये लिख सकते हैं, तभी तो मैंने माइनस साइन आगे लगाया है, ठीक है। ये कितना हो जाएगा डेल ऑफ आई और ये कितना हो जाएगा वी आई, किसके लिए, एक्सटर्नल के लिए, ठीक है, किसके लिए हो जाएगा, एक्सटर्नल के लिए। डॉट कितना हो जाएगा आपका, डी आर आई वेक्टर हो जाएगा, ठीक है। अब ये कहता है कि अगर इसको आप बता रहे हो, क्योंकि ग्रेडियंट क्या है, एक वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है, पोटेंशियल जो है वो हमारी पोटेंशियल एनर्जी जो होती है वो, ठीक है। तो ये कहता है कि ये इसको कैसे लिख सकते हैं हम, अगर इसकी फॉर्म में लिखेंगे तो यहाँ पे इसको लिखेंगे माइनस का summation of I integration one to two, इसको ईजिली फॉर्म में करके हम ऐसे लिख सकते हैं, ठीक है। अब कई बच्चों के माइंड में आ रहा होगा क्वेश्चन, ये मैम ने ये वाला कैसे लिख दिया, बेटा ऐसे लिखा है। देखो डेल ऑपरेटर क्या लिखते हैं, सपोज ये आर नहीं एक्स में होता, क्योंकि आपको पता है ये आर क्या शो कर रहा है, आर ये शो कर रहा है कि जो कोऑर्डिनेट है वो मैं एक्स वाई जेड, क्योंकि मैं सिस्टम को लेके चल रही हूँ तो एक्स वाई जेड तीनों में चलेगा, ठीक है। आपने, अ, उसमें पढ़ा होगा आपके सेकेंड पेपर के अंदर कि जो डेल ऑपरेटर है वो जस्ट क्या है, ग्रेडियंट, ग्रेडियंट क्या करता है, हर डायरेक्शन में उसको डिफ्रेंशिएट करके दिखाता है। इसका मतलब इसको curly by curly X I plus में curly by curly Y J plus में कर्ली बाय कर्ली जेड के, इस तरीके से लिख सकते हैं। इसको भी मैं किसकी फॉर्म में लिख सकती हूँ, आर को भी एक्स आई प्लस में वाई जे प्लस में जेड के की फॉर्म में लिख सकती हूँ। अब ये भी डेरिवेटिव फॉर्म में है तो यानी कि D X I D Y J और डी जेड के की फॉर्म में हमारे पास यहाँ हो जाएगा ये, ठीक है। अब क्या करना है, इनका डॉट प्रोडक्ट करना है, डॉट प्रोडक्ट करना है तो इसके साथ में तो क्या है वी भी इंक्लूड है, तो यानी कि ये कितना है D V by D X I cap को डॉट प्रोडक्ट करना है डी एक्स आई कैप से। आई तो आपका क्या हो जाएगा, I dot I तो वन हो जाएगा, डी एक्स से आप डी एक्स क्या कर सकते हो, कैंसिल आउट की, यहाँ पे बच कितना गया आपका डी वी ही तो बच गया। इसका मतलब मैं इसको सॉल्व करके डायरेक्टली ये यहाँ पे लिख सकती हूँ, ठीक है। तो आपको ये चीज़ भी यहाँ पे पता होनी चाहिए कि मैंने ये चीज़ कैसे लिखी है। अब जस्ट क्या करना है, इसको इंटीग्रेट करना है, आपको पता है डिफ्रेंशिएशन इंटीग्रेशन को कैंसिल आउट कर देगा और जस्ट आपका रिजल्ट कितना आ जाएगा, समेशन ऑफ आई यहाँ पे कितना आ जाएगा वी आई और लिमिट कितनी चली जाएगी मेरी वन से टू, तो ये कितना आ जाएगा। लेकिन ये बताया किसके लिए था, सिर्फ एक्सटर्नल के लिए, तो वी वन एक्सटर्नल माइनस में कितना हो जाएगा वी टू एक्सटर्नल। लेकिन हमें तो किसके लिए चाहिए, इसके अंदर पूरा का पूरा पोटेंशियल दोनों के लिए ही निकालना है। जैसे आपने काइनेटिक एनर्जी को किसके लिए निकाला था, इंटरनल प्लस में एक्सटर्नल दोनों के लिए ही सॉल्व कर दिया था, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। लेकिन पोटेंशियल एनर्जी को आपको अभी आपने एक्सटर्नल के फॉर्म में किया है, ऐसे ही आपको इंटरनल भी करनी पड़ेगी। अब इंटरनल के अंदर दोनों जो फोर्सेस लगा रहे हैं वो एक दूसरे के ऊपर आ, मतलब कैसे एक्शन टू रिएक्शन फोर्स लगा रहे हैं, यानी कि एफ आई जी किसके इक्वल होता है, माइनस ऑफ जे आई के इक्वल होता है, तो हमें वो दोनों ही फोर्स यहाँ पे देखने पड़ेंगे, ठीक है। तो आप यहाँ पे लिखोगे if the internal forces are conservative then then F I J is equal to minus में del of J del I J. इसका मतलब force on the jth particle due to ith particle, क्योंकि मेरे को अब फोर्स दोनों देखने पड़ेंगे। इंटरनल की बात कर रही हूँ तो इंटरनल के अंदर आई का भी जे के ऊपर इफेक्ट और जे का भी आई के ऊपर इफेक्ट देखना पड़ेगा। तो यहाँ पे आप इसको मेंशन भी कर सकते हो, force on jth particle due to ith particle. एक लिखवा दिया, दूसरा आप लिख सकते हो। तो एफ ऑफ जे आई किसके इक्वल हो जाएगा, माइनस डेल ऑफ आई, यहाँ पे कितना हो जाएगा वी ऑफ जे आई। इसका मतलब क्या है कि मैं क्या कर रही हूँ, आईथ के ऊपर फोर्स दिखा रही हूँ, किसकी वजह से, जेथ की वजह से, ठीक है। तो अगर ये इतना है तो आपको तो पता ही है कि ये मैं कैसा मान के चल रही हूँ, जो आपका स्केलर वाला फंक्शन है और जो आपका इंटरनल फोर्सेस है, इंटरनल फोर्सेस को मैंने कैसा माना है, आपका सेंट्रल फोर्स माना है। सेंट्रल फोर्स माना है, इसका मतलब F I J is equal to minus of F J I के इक्वल होएगा। तो अगर यहाँ पे इस तरीके से हो रहा है तो पोजिशन के अंदर ही फर्क आना है, पोजीशन के अंदर फर्क आना है तो इसका मतलब हमारा जो वी आई जे है, मैं इसको लिख तो सकती हूँ वी जे आई, लेकिन ये अपोजिट के अंदर इसके पोजीशन में फ़र्क दिखाएगा, इसीलिए हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, आर आई माइनस में आर जे लिखना पड़ेगा, क्योंकि दोनों के इन्हीं के अंदर ही क्या आएगा, चेंज आएगा, ठीक है। अब ये कहता है कि अगर आपने इस तरीके से इसको ये लिया है, वो इसलिए लिया है कि अगर ये हमारे पास थोड़ा बहुत मान लो वन का डिफरेंस है जो भी आता है तो मैं इसको इसके इक्वल कर सकूँ, ठीक है। तो ये कहता है अगर इसके इसके इक्वल कर सकते हैं तो एफ आई जे को मैं क्या लिख सकती हूँ, डेल ऑफ जे, सिंपल एक ही क्वांटिटी के अंदर प्रेजेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये देखो किसके इक्वल हो जाएगी आपकी, F I J is equal to minus में del of J, del of J किसके इक्वल था आपका, वी आई जे के इक्वल था, ठीक है। अब ये कहता है, मैंने आपको बता दिया डेल ऑपरेटर क्या कहता है, curly by curly X I plus में curly by curly Y J plus में curly by curly Z K cap, ये आपका होता है। तो इसको एक सिंपल फॉर्म में क्यों ना लिख दूं मैं, कितना, करली बाय करली आर, यही बात तो है, करली बाय करली आर इस तरीके से लिख दो। और आर क्या आएगा, वेक्टर क्वांटिटी है, क्योंकि एक्स वाई जेड के अंदर जो भी आप, इसीलिए मैंने आपको क्या बताया था कि जो वी है वो तो आपकी स्केलर उसमें आ जाती है, लेकिन जो ग्रेडियंट है वो कैसा है आपका, एक वेक्टर क्वांटिटी है। वी कैसा है आपका स्केलर, लेकिन ये क्या है आपका एक वेक्टर क्वांटिटी है, इसीलिए इसके ऊपर ही क्या लगा रही हूँ मैं, एरो लगा रही थी, ठीक है। अब ये कहता है कि ये इतना है तो ये किसके इक्वल हो जाएगा, माइनस में करली आर, ठीक है, और ये कितना हो जाएगा जे के ऊपर अप्लाई, क्योंकि ये क्या कर रहा है, एफ आई जे का मतलब क्या है, जेथ पार्टिकल पे फोर्स लगा रहा है ड्यू टू आईथ पार्टिकल, ठीक है। तो ये इस तरीके से आ जाएगा, यहाँ पे ये वेक्टर वो, ठीक है, और ये कितना हो जाएगा आई जे। अब एक काम, एक चीज़ देखिए आपने, यहाँ जो पोटेंशियल है वो तो आई जे दोनों की वजह से है, लेकिन आपने जो एक डिफ्रेंशिएशन यहाँ पे डेरिवेबल फंक्शन जो आपने लिया है स्केलर पोटेंशियल का, वो सिर्फ एक उसके लिए कर रहा है, लेकिन हमें तो दोनों के लिए करना पड़ेगा। इसका मतलब ये जो आपका curly by curly R J है, इसको आपको दोनों ही फॉर्म के अंदर करना पड़ेगा। अब यहाँ पे ये किया है मैंने, तो ये तो एक के लिए ही करेगा, ये तो एक डायरेक्शन के लिए कर रहा है, क्या दोनों के लिए आई और जे वन टू के लिए दोनों के लिए ये डेरिवेबल हमारा एप्लीकेबल रहेगा? नहीं रहेगा, नहीं रहेगा ना। तो इसीलिए हमें क्या करना पड़ेगा, इसके अंदर इसको <clears throat> उसी फॉर्म में कन्वर्ट करना पड़ेगा। अगर कन्वर्ट करना है तो ध्यान से देखो हमें क्या करना पड़ेगा, हमारे पास ये क्वांटिटी थी, ठीक है, अगर ये क्वांटिटी थी तो आपको पता है कि मैं एक क्वांटिटी को इक्वली मल्टीप्लाई एंड डिवाइड कर सकती हूँ ताकि मेरे फंक्शन पे कोई भी इफेक्ट ना पड़े, ठीक है। अब मेरे पास यहाँ पे क्योंकि आई जे का था, यानी कि मैं क्या कर रही हूँ, जे के ऊपर निकाल रही हूँ इफेक्ट किसकी वजह से, आई की वजह से, तो मैं इसी को ही मल्टीप्लाई और इसी को ही क्या कर देती हूँ, डिवाइड कर देती हूँ, ठीक है। अगर इसी को ही डिवाइड कर रही थी तो आई जे मैंने यहाँ कर दिया और ये कितना कर दिया, कर ली आई जे डिवाइड, यहाँ पे कितना कर दिया मैंने, कर ली आर जे। इसके ऊपर कोई फ़र्क पड़ा नहीं पड़ेगा, ठीक है, पड़ेगा ही नहीं कोई फ़र्क, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, ये फॉर्म आ जाएगी, ठीक है। अब यहाँ अगर ये फॉर्म है तो मैं इसको इसके साथ में ले लेती हूँ, ठीक है, इसको क्या कर दिया मैंने इस साइड और इसको इधर कर देती हूँ, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा मेरे पास, कर ली आर आई जे अपॉन में कर ली आर जे, ठीक है, और यहाँ पे कितना हो जाएगा, करली बाय करली कितना हो जाएगा, आई जे वेक्टर आपका ये आ जाएगा, ठीक है। अब ये कहता है कि इसको क्या लिख सकते हैं, ये कहता है पोजीशन वेक्टर आप जैसे कोई भी लेके चलते हो, ठीक है, ये सपोज आई एथ के लिए था, ये जे एथ के लिए था, ये इसका डिस्प्लेसमेंट दिखा रहा है, तो इसको क्या लिख सकते हो, आर आई जे ही तो लिखेंगे। ये कितना हो जाएगा, सपोज फाइनल ये है आपका और एक ही ये है, ठीक है। तो आप क्या, अब यहाँ पे मैं क्या कहती हूँ कि जे के ऊपर निकाल रहे हैं आई की वजह से, ठीक है, तो इसका मतलब ये आई और ये जे, तो इस पोजीशन वेक्टर को कैसे लिखेंगे, आर आई माइनस में आर जे करके लिखेंगे, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा आपका आर आई माइनस में आर जे की फॉर्म में, क्योंकि मैंने आपको ऊपर भी बताया था कि यहाँ बताया तो था मैंने आपको कि वी आई जे और उसको अगर लिखना है तो मैं सिंपली क्या कर सकती हूँ, इसको इस फॉर्म में कन्वर्ट कर सकती हूँ। तो ये यहाँ पे क्या है, इक्वल मान रहे हैं, तो इसको इसके साथ मल्टीप्लाई, यानी कि पोजीशन वेक्टर आप डिस्प्लेसमेंट जो है वो इस तरीके से कर सकते हो। अगर कर सकते हो तो मैंने सिंपली इसको ऐसे लिख दिया, तो मेरे को नहीं लगता किसी को कोई इफेक्ट पड़ेगा इससे, कोई इफेक्ट नहीं पड़ना चाहिए, ठीक है। इसका मतलब कि जो मेरा आर आई जे है इसको मैं ये लिख सकती हूँ, ठीक है, ये लिख सकते हैं। तो यहाँ पे ये कितना आ जाएगा आपका, यहाँ पे आई जे दोनों हैं, ठीक है, आई जे दोनों हैं, दोनों की उसमें एक मिनट एक मिनट एक मिनट, इसके साथ लगा दिया तो ये खाली जे है, ठीक है ठीक है ठीक है, ये खाली जे है, ठीक है। अब इसको क्या कर सकते हैं, इस फॉर्म के अंदर सॉल्व कर लेते हैं, curly by curly R J, यहाँ क्या कर सकते हैं, करली आई माइनस में करली आर जे, ठीक है, और यहाँ आपका जो ये वाला फैक्टर है इसको एज इट इज़ पुट कर दीजिए, करली आर आई जे, ठीक है। अब ये कहता है कि अगर आपका ये नीचे भी इसी का ही डिफ्रेंशिएशन है तो मैं एक काम कर लेती हूँ ना, एक काम कर लेते हैं, curly R I by curly R J minus में curly R J by curly R J करके लिख सकते हैं, इसको लिख सकती हूँ ना, ठीक है। तो ये कितना हो जाएगा डॉट प्रोडक्ट में, ये कितना हो जाएगा करली आर आई जे। अब एक काम देखो कि ये पोजीशन वेक्टर है लेकिन सारे आईथ के पार्टिकल है, डिफ्रेंशिएशन करना चाहती हूँ जेथ के लिए, जब उसमें जेथ के पार्टिकल है ही नहीं तो डिफ्रेंशिएशन मस्ट बी इक्वल।